हलो दोस्तों मेरा नाम है अभी सेख और मैं आ गया हूं आपके लिए लेकर एक नया चार्जिंग केमिकल यह देखिए यह है वाइट फास्फोरस मेरे हिसाब से यह है वाइट फास्फोरस और इसकी मदद से हम लोग इसमें जो है चार्ज करके दिखाएंगे आपको कि इसमें राइस कैसे खिचता है और बोटल में जो देख रहे है वह है मैगनेटिक वाइट मैगनेटिक और इस इन दोनों की मदद से आपको दिखाएंगे राइस पुलिंग और एंटी अरण कैसे बनाए जाता है देखिए इसी पात्र में हम लोग बनाएंगे देखिए इसी के बस नीचे वाला ही जो जगह है इसी में हम लोग केमिकल को चढ़ाएंगे क्योंकि पूरा में केमिकल चढ़ाने में बहुत मेहनत है बहुत पैसा लग जाएगा देखिए इसको ऐसे रख देंगे अब यह है वाइट मैगनेटिक और इसे हम लोग एक सिरिंच की सहायता से निका पड़ेगा जो की एक डिवाइस है जो 4000 वोल्ट आपको निकाल के देगा इस डिवाइस के जरी हम लोग इसे चार्ज करेंगे आई यह पहले मैगनेटिक और निकालते हैं और ध्यान रहे इसे आपको घर में ट्राइड नहीं करना है अगर आपको अच्छा से नहीं समझ में कि आता है तो क्योंकि यह बहुत खतरनाक हो सकता है यह इसके चार और डालेंगे और जैसे हम डोग हीरी हो गीसे इसके चार और धीर करके नुद रूलेंगे यह कुछ जाला होगी तो दोस्तों ये बहुत डेंजर चीज़ है इसे बहुत साधानी से इसे इस परकिरिया को करना है और मैं यही चाहूँगा कि अगर आपको नहीं उतना नौलेज है तो ये घर में बिल्कुल ट्राइ नहीं करें तो चलिए आगे बढ़ते हैं बचा हुआ जो मेगनेटिक आयल ह वह भी हम लोग डाल देते हैं देखिए ठीक है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए लाइक कर दीजिए और बेल का इकन भी दवा दीजिए ताकि मेरे वीडियो आपको एक्टम समय से मिल जाए देखिए एक तरफ से काम कर रहा है लोग दिखाते हैं कि इसे इस बैटरी की मदद से कैसे इसे चार्ज करना है यह हो बैटरी इससे पहले कनेक्ट करना है इस परकार से देखिए लगग इसका केमिकल नीचे में है और इस बैटरी की सहाइता से और इस डिभाइस की सहाइता से इसमें जो 4000 फोल्ट को परवाहिद करना है जिससे वो केमिकल जो है इसमें एबजोर्ब हो जाए और धोने के बाद भी इससे ना जाए इसमें इसका जो क्वालिटी है वो बरकरार रहा है देखिए अब इसे हम लोग 4000 वोल्ट इसमें प्रवाहित करेंगे देखिए अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें से बहुत जोर से चिंगारी निकल रहा है और इसी प्रकार इसे चार्ज किया जाता है और चार्ज करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे जो है ये लगवाग 5 इंची से ये राइस को अपने और खीचेगा तो दोस्तों चैनल पर नए आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे बेल आइकन दबा दे और लाइक कर दे इस परकार का वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लाता रहूँगा और मुझे वीडियो लाने में काफी लेट हो जाती है क्योंकि बहुत मुश्किल से पता चलता है कि कहां पे बनता है और कहां पे केमिकल मिलता है इसलिए मैं वीडियो जो है आने में मेरी वीडियो आने में टाइम लग जाती है और चलिए वीडियो पर देखते हैं यह देखी इस तरह का सॉट देते रहना है जब भी इस परकार का आपकारी करें तो गलफ पहन ले क्योंकि इसमें 4000 फोल्ट होता है जो की बहुत ही जादा होता है और यह बहुत डिंजर होता है आपके लिए तो चलिए अब इसका काम तो हो गया है खतम और अब इसमें से निकालते हैं हम लोग केमिकल को हटा देते हैं और जो है अच्छे से साप सफाई करने के बाद हम लोग देखते हैं कि कितना चार्ज हुआ है और कैसे इसको उप्योग में लाना है चार्ज होने के बाद चलिए केमिकल हटा लते हैं पहले एक चीज आप लोग देख रहे होंगे वाइट मेंगनिक्टी कॉयल यह नॉर्मली मिलता नहीं है मेरे ख्याल से इसे यह लोग खुद से बनाते हैं और इस केमिकल की बहुत ही ज़्यादा और सकता होती है एंटियरंग फंक्शन को लाने में पहले साफ कर लेते हैं बढ़ियां से और इसमें हम लोग बिचाते हैं एक पेपर चलिए पेपर बिचाते हैं यह देखिए इसमें मैंने मार्किंग किया हुआ है कि कितना दूर से जो है राइस को खीचेगा इनका कहना है कि पांच इंची से खीचेगा और इस राइस को हम लोग धान से जो इससे चावल निकलता है यह देखिए यह धान है इससे हम लोग इस चावल को निकालेंगे चावल फ्रेस होना चाहिए इसमें लोहाग से इसमें नहीं निकालना है जैसे मीडवेल का चावल इसमें नहीं चलेगा चलिए फिलाल तभी 6 इंची में रखते हैं हम लोग फिर इसे हम लोग 5 इंच में घसकाएंगे और देखेंगे कि ये काम कर रहा कि नहीं कर रहा है दोनों साइट रखते हैं गलब से धान छूड़ता नहीं इसलिए मैं खांत का गलब खोल दिया हूँ और अब चलिए लगवक छूड़ लिया है अब इसे हम लोग 5 इंची तक पहुचाते हैं और उसके बाद देखते हैं ये काम कर रहा कि नहीं दोनों साइट से 5-5 इंची पर रखके थोड़ देर वेट करते हैं देखिए काम कर रहा है दोनों साइट से चावल जो है आपका इस पात्र की ओर आ रहा है तो दोस्तों इस परकार का वीडियो को देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले अब आपको एंटी आरन दिखाते हैं देखिए यह ब्लेड बहुत बड़ा ब्लेड ले लिए है हम लोग जबकि छोटा लेना चाहिए था लेकिन इनका कहना है कि इसे भी ये फिक देगा थोड़ा सा कम दूरी से फिक देगा लेकिन इसे भी ये फिक देगा तो चलिए एक बार इस पात्र को घसकाते है ये बहुत पुराने समय की सुराही है और पुराने समय की जो ये चिराग जैसा दिख रहा है इसमें क्या है ये अलग हातू से बना होता था इसलिए इसमें जो है केमिकल चढ़ाने में काफी अच्छा चढ़ता है इसलिए इसका इ देखिए ब्लेड हलका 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 घंचक रहा है थोड़ ज्यादा ताकत लग रहा है लेकिन यह जो है काम कर रहा है तो दोस्तों इस परकार का वीडियो देखने के लिए आप मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दिए